मित्रों को जय जय सिया राम। माँ लक्ष्मी की कृपा हमारे सारे मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी शुभकामना है, यही हमारी मंगल कामना है। तो मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए ताकि जब कोई मैं धार्मिक वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। अगर आपका अच्छा समय होने वाला है, अगर आपके घर में महालक्ष्मी का आगमन होने वाला है तो आपको धन प्राप्ति से पहले ईश्वर कुछ संकेत देते हैं। तो आइए आज हम बताते हैं कि हमें क्या संकेत मिलता है कि हमारे यहाँ लक्ष्मी का आगमन होने वाला है। यदि आपके घर में कोई चिड़िया आकर घोंसला बना ले तो यह बहुत ही अच्छा संकेत माना जाता है, बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। अगर आपके घर में अगर कोई चिड़िया घोंसला बना ले तो आप समझिए कि आपके घर में महालक्ष्मी का आगमन होने वाला है। यदि आपके दाहिनी हथेली में लगातार खुजली हो रही है तो यह भी धन प्राप्ति का शुभ संकेत है। यदि आपको सपने में झाड़ू, उल्लू, हाथी, नेबला, शंख, छिपकली इत्यादि अगर दिखाई पड़े तो ये भी धन प्राप्ति की संकेत है। ऐसा भी ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कहा जाता है कि सुबह उठते ही अगर आपके कानों में शंख की आवाज सुनाई दे और शंख की आवाज अगर शाम में भी सुनाई दे तो यह महालक्ष्मी के आगमन का संकेत है। अगर आप कहीं बाहर जा रहे हैं घर से, अगर रास्ते में अगर गन्ना आपको दिखाई दे तो यह भी धन प्राप्ति की ओर इशारा करता है। माँ लक्ष्मी का वाहन उल्लू आपको अपने घर के बाहर अगर पहले से बहुत दिनों से नहीं दिखाई दे रहा है तो मान लीजिए माँ लक्ष्मी का वाहन उल्लू आपको अपने घर के बाहर बहुत दिन से अगर दिखाई पड़ता है तो ये मान लेना चाहिए कि आपके घर पर महालक्ष्मी का आगमन होने वाला है और आपको जल्द ही धन की प्राप्ति होने वाली है। यदि आप कोई काम से बाहर जा रहे हैं, अगर रास्ते में कोई कुत्ता अपने मुंह में रोटी लेके खाने वाली चीज अगर दिखाई देता है रो, रोटी लिए हुए, तो इस बात की ओर संकेत करता है कि आपको कहीं से धन लाभ होने वाला है। यदि आप घर से बाहर सुबह में निकलते हैं और निकलते समय, घर से बाहर निकलते समय ही कोई झाड़ू लगाता अगर दिखाई देता है, अगर ऐसा अगर आप बार बार देखते हैं तो समझ लीजिए कि आप बहुत जल्दी धनवान बनने वाले हैं।